और सभी राजनीतिक दलों की अपनी अपनी तैयारियाँ हैं और आपको बता दें, Shivpal Yadav ने कहा है कि वो अखिलेश यादव के नेतृत्व में चुनाव लड़ने को तैयार हैं। हमारे संवाददाता विशाल पांडे से उन्होंने खास बातचीत की है, सुनिए उन्होंने क्या क्या कहा।
Uttar Pradesh में विधानसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दल तैयारियाँ कर रहे हैं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष Shivpal Yadav. क्योंकि अखिलेश और शिवपाल के बीच गठबंधन का ऐलान हो चुका है, क्या तैयारियाँ हैं शिवपाल जी? अब तो चुनाव भी आ चुका है, चाचा भतीजे की फोटो भी साथ आ चुकी है, क्या तैयारियाँ हैं आप लोगों की?
देखिए, अब हम दोनों लोग समाजवादी और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी मिल करके ही चुनाव लड़ेंगे। अब जब हमने अखिलेश यादव को नेता ही मान लिया है तो हम तो चाहते हैं कि Uttar Pradesh में अखिलेश मुख्यमंत्री बने और भारतीय जनता पार्टी हटे, ये हमने तय कर लिया है। और वैसे तो हमारा पूरा Uttar Pradesh में पचहत्तर जिलों में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का संगठन खड़ा हो चुका था, तो अब तो मिल कर के ही चुनाव लड़ना है, भारतीय जनता पार्टी को हटाना है।
जी। हम्म।
और हटाना इसलिए है कि पाँच सालों में इन्होंने एक भी वादा पूरा नहीं किया था।
हम्म।
महँगाई, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी चरम सीमा पर, और यहाँ तक कि देखिए कोरोना जैसी बीमारी आई, उसका भी मुकाबला नहीं कर पाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और कोरोना के बाद देखिए वायरल जैसी बीमारियाँ आई, डेंगू जैसी बीमारियाँ आई, उसका भी ये इंतज़ाम ठीक से नहीं कर पाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब फिर कोरोना आ गया है, ओमिक्रॉन आ गया है, जबकि इनको इतना समय मिल चुका था तो किसी भी बीमारी का ठीक से व्यवस्था नहीं कर पाए, इलाज नहीं दे पाए।
हम्म। जी। शिवपाल जी, आप कह रहे हैं कि अ, साथ में मिलकर चुनाव लड़ेंगे, अखिलेश को नेता मान चुके हैं, तो सीटों का फॉर्मूला क्या रहने वाला है? हर कोई ये जानना चाहता है कि शिवपाल जी और अखिलेश जी के बीच क्या बातचीत हुई है सीटों को लेकर।
देखिए, हमने पूरे जो भी हमें कहना था, जो भी सीटों के बारे में बात करनी थी, वो मैंने सूची बना कर के अखिलेश जी को दे दी है और बात भी कर ली है।
हम्म। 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 हम्म।
अब वो घोषणा उनको करना है और जो, जो भी सुझाव मांगेंगे फिर दे देंगे।
हम्म। कितनी सीटें आप देख रहे हैं?
इसका कोई सवाल नहीं अब सीटों का, सीटों का अब कोई सवाल नहीं, केवल जीतने वाली सीटें, जीतने वाली सीटें।
हम्म। हम्म।
और हम दोनों लोगों ने यही मिलकर के बातचीत की है कि सीट जीतने वाली,
हम्म।
तो वो तो समीक्षा कर ली जाएगी।
तो आप जसवंत नगर से चुनाव लड़ेंगे फिर से, या कोई और सीट आपने देखी है?
अब अब अभी तक तो हमारी सीट जसवंत नगर रही है, लगातार मैंने पाँच बार चुनाव वहाँ से जीता है। अब छठवीं बार अगर टिकट मिल जाएगी और हमारी पार्टी तय कर देगी तो बिल्कुल फिर लड़ लेंगे।
हाँ। हाँ। हम्म। शिवपाल जी, कई तरह की चर्चाएं आती हैं कि साइकिल निशान पर ही आप लोग चुनाव लड़ेंगे या अपनी पार्टी के सिंबल पर लड़ेंगे, इसको भी लेकर कोई बातचीत हुई है क्या?
हाँ, ये बातचीत हुई है और और फिर आगे बातचीत हो जाएगी।
तो आप साइकिल निशान पर भी लड़ने को तैयार हैं?
अब ये तय कर लेंगे हम मिल कर के।
हम्म।
और साइकिल तो पुराना चुनाव चिन्ह रहा और अभी भी हम विधायक जो भी हैं तो साइकिल से ही हैं।
हम्म। तो क्या लगता है कि अब तो चुनाव भी घोषित हो रहा है, सारी चीजें सामने आ चुकी हैं, मुद्दे भी सबके सामने आ गए हैं, अखिलेश और योगी की इस लड़ाई में आप कहाँ देखते हैं समाजवादी पार्टी और अपने गठबंधन को?
देखिए, अब ये जो अखिलेश यादव के नेतृत्व में जो गठबंधन बना है
हम्म।
तो इसी की अब सरकार बनने जा रही है। वो इसलिए बनने जा रही है,
हम्म।
देखिए पूरे उत्तर प्रदेश में हर तरह से ये फेल हुए हैं। स्वास्थ्य सेवा में मैंने बताया ही है, शिक्षा के मामले में तो बताया है, और देखिए भ्रष्टाचार तो चरम सीमा पर बढ़ा ही है,
जी। हम्म। हम्म।
और भ्रष्टाचार के साथ साथ जो रोजगार रोजगार भी नहीं दे पाई।
हम्म।
बिजली की समस्याएं अब याद आई है नहीं, जब चुनाव घोषणा होने जा रही है तब बिजली के में याद आ रही है इनको।
हम्म। हम्म।
और पाँच सालों में बिजली पर इन्होंने कोई काम नहीं किया है, स्वास्थ्य सेवा में कोई काम नहीं किया, शिक्षा इसके स्तर में तो इतना भ्रष्टाचार फैला दिया है शिक्षा में।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
देखिए, स्वास्थ्य सेवा में ये हमारा उत्तर प्रदेश सबसे पीछे चला गया।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.